ओके तो मेरे भाई हो क्या हाल चाल। तो एक बार फिर से मैं एक सोलो वर्सेस गेम खेलने वाला हूँ, बट इस बार थोड़ा वॉइस ओवर भी कर लिया जाए। तो बहुत दिनों से बिना वॉइस ओवर का videos दे रहा हूँ, बट जो आप में से बहुत से लोगों को पसंद नहीं आ रहा, तो इसीलिए मेरा व्यूज़ भी बहुत नीचे जा रहा था। तो इसे सोचा कि चलो आज वॉइस ओवर ही कर लिया जाए। तो देखते हैं आज कितना किल कर पाते हैं। तो फ़िलहाल के लिए तो मैं आधा आया हूँ इधर इधर पे नोपो पे, और इधर ही बहुत सारे बंदे आ चुके हैं। तो ज़िंदा कितनी देर रहते हैं वो डिपेंड करता है गन मिलता है कि नहीं उसके ऊपर। तो उतरते ही मुझे एक शॉटगन और सिक्स एक्स एक और पेन किलर मिल गया था। कोई ढंग का गन नहीं था, बट उसी शॉटगन से एक निहत्थे बंदे को जिसका लैंडिंग बहुत ही लेट हो गया था उसको नॉक कर दिया। बट मैं अपने खुद को मतलब किल कंफर्म करने की जो जिद होती है उसको काबू में करते हुए इसको कंफर्म नहीं करता और आगे आकर इस कारल को उठाता हूँ और कंटेनर के अंदर जो भी उठाए होता है सब कुछ उठाकर उस तरफ बढ़ता हूँ। क्योंकि अगर सिर्फ शॉटगन लेके जाता ना तो उसका टीममेट कहाँ से गोली मारता और मुझे रोबी का रास्ता दिखा देता, मुझे पता भी नहीं चलता। तो इसीलिए कंटेनरों के अंदर जो भी होता है फटाफट से उठाकर उसी तरफ रश कर देता हूँ जिस तरफ मैंने उसको नॉक किया था। और जब मैं उसके पास पहुँचता हूँ लगता है उसका माइक ऑन था, तो पता नहीं क्या ही बोल रहा था अपने टीममेट को, वो आप भी सुन लीजिए। पता नहीं मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया, क्या पता आपको आ जाए समझ में।
मेरा यार। अरे खड़े खड़े लोटस मार रहे यार को यार। साला करके यार देखो, एक एक लवड़े यार।
तो बहुत देर तक ऐसे ही नॉक पड़े रहने की वजह से वो खुद ब खुद ही फिनिश हो गया और मुझे उसका किल तो मिल गया। तो शुक्र है उसका किल वेस्ट नहीं हुआ और वो मिल गया। साथ ही एक बॉट भी आया, उसको ख़त्म करते ही मुझे पीछे से गोली पड़ता है। तो इस वाले भाई को लगा था शायद से इसने मुझे बहुत ही लेट कर दिया, जिसकी वजह से मैं मतलब वो इतना कॉन्फिडेंस हो गया कि वो खुले में मतलब खुला तो नहीं बोल सकता, बट बस अंधा रस कर दिया। बट उसको क्या पता था सिर्फ एक ही गोली लगी थी, तो उस उतना ज़्यादा हेल्थ गया नहीं मेरा, तो जिसकी वजह से वो ख़त्म हो गया और मैं तो भी बचा हूँ। तो देखते हैं और कितने देर तक सर्वाइव कर पाते हैं। फटाफट से इसको लूटते हैं क्योंकि अभी तक नोवो ख़त्म हुआ नहीं है, तो संभल के रहना होगा।
तो ये वाला किल कैसा लगा ये बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि कमेंट सेक्शन पूरा आप लोग का होता है, तो भर दो, एक भी कमेंट खाली मत रखो, पूरा भर दो कमेंट सेक्शन को। तो चलो आगे बढ़ते हैं। फिलहाल के लिए नोवो ये एरिया पूरा खाली हो चुका है और गाड़ी लेकर आगे बढ़ने का टाइम आ गया है। तो मुझे तो पूरा यकीन है आप सभी को आपके बचपन में आपके बड़े बुजुर्गों ने ये तो ज़रूर कहा होगा कि जब भी रास्ता पार करो ना, आगे पीछे दाएं बाएं एक बार देख लिया करो, पता नहीं कहाँ से गाड़ी आए और आपको उड़ा के ले जाए। तो ठीक वैसा ही इसके साथ हुआ। तो ये बिना आगे पीछे देखे ही वो रास्ता के ऊपर मतलब पैदल ही भगने की तैयारी कर रहा था, मतलब भग ही रहा था बस। तो आते ही मैंने इसको भी ख़त्म कर दिया। तो ये शायद से अपने टीम का आखिरी बंदा था जो अपने जान बचाकर भग रहा था और मेरे हत्थे चढ़ गया। तो अच्छा हुआ मुझे किल मिल गया। अभी चलते हैं अपने जगह पर जो है मिलिट्री बेस, तो देखते हैं यहाँ पर कितने किल मिल पाते हैं। तो जब मैं इधर में गाड़ी लेकर आ रहा था तभी मुझे दो बंदा दिख चुका था, तो इसलिए मुझे पता है इधर पे अभी तो सिर्फ दो बंदे हैं। तो वो जिसमें से एक बंदा अभी भी टावर पे है और दूसरा बंदा कहाँ है वो उसका ठीक एग्जैक्ट लोकेशन पता नहीं है, तो इसलिए बहुत संभाल के जाना होगा। और इनको देखो, टावर के ऊपर ही इन्होंने दीवार खड़ी कर दी और दीवार के नीचे छेद भी बना दी, जिसके बीच में से हमको रेंगते हुए जाना पड़ रहा है। तो भाई क्या ही बताए, कितना ही अलग लेवल के खिलाड़ी है। तो इसलिए मैंने भी अपना वॉल लगा दिया और इनकी बनाई हुई पेटियों को देखने लगा कि कहीं कुछ मिल जाए जो मिलता नहीं है। तो इसलिए मुझे खुद की बनाई हुई दीवार को तोड़कर हमें आगे बढ़ना होगा।
तो अभी भी जिसको ख़त्म किया, ये बॉट था कि क्या था, मुझे अभी भी बहुत कंफ्यूजन हो रही है, क्योंकि बॉट ऊपर की तरफ देख के मतलब मेरे तरफ एम करके कैसे खड़ा रह सकता है। तो भाई पता नहीं क्या ही हो रहा है, बॉट है कि अच्छे असली बंदा था, मुझे तो नहीं पता, शायद से बॉट ही हो सकता है। बट अगर असली बंदा है तो मुझे बताओ कि है कि नहीं, कमेंट सेक्शन फिर से आपका है, तो लग जाओ काम पे। तो इसको मैं नॉक करके ऐसे ही रख दिया ताकि इसका टीममेट आए या फिर मुझके मेरे ऊपर फायर करे या फिर इसको बचाने आए। बस मैं रुका था ताकि वो आए, बट बहुत देर रुकने के बाद भी ये बंदा मतलब इसका टीममेट आता नहीं। तो मतलब मजबूरी की वजह से मैं इसको ख़त्म कर देता हूँ और जो भी होता है इसका क्रेट में से स्मोक करके उठाकर मैं इधर से निकल पड़ता हूँ, क्योंकि बंदे बहुत कम हैं, किल भी ज़्यादा चाहिए। तो अगर एक ही जगह पे रुका रहा तो नहीं मिलेगा। तो चलो, तो तब से गाड़ी घुमाए जा रहा हूँ, गाड़ी घुमाए ही जा रहा हूँ। दो गाड़ी तो चेंज कर ली, एक बार पेट्रोल भी डाल लिया गाड़ी में, बट एक बंदा नहीं मिला। तो इसीलिए क्या करें, उपाय ही नहीं है घूमते रहने के अलावा, क्योंकि अगर घरों में घुसे ना तो अगर कैंपर हुआ तो मेरा पेटी तो बनना पक्का है। बट तभी मुझे एक ड्रॉप के पास कुछ बंदे दिखे और मैं रुक गया। और ये जो मैंने स्टंट अभी मारा ना, ये मेरा आज का पूरा गेम प्ले ख़राब करवा सकती थी, बट हुआ नहीं, तो किस्मत अच्छा था, वरना आज का ये पूरा गेम प्ले बर्बाद हो जाता। क्योंकि गाड़ी से तो उतरा ही, गाड़ी से वो डैमेज तो मिला, साथ ही साथ वो भी बंदा भी गोली चला रहा था। तो शुक्र है मैं गाड़ी से उतरने की वजह से वो सिर्फ गाड़ी को ही देखता रहा और मैं पीछे रह गया। तो अभी इनकी क्रेट्स लूटेंगे और तभी मेरे ऊपर पता नहीं कहाँ से ही अचानक से गोला बारूद फटने की आवाज़ सुनाई देती है। तो इसलिए मैं फटाफट से उधर से गाड़ी लेकर भग जाता हूँ। भगता हूँ सिर्फ उनको मारने के लिए, जान बचाने के लिए नहीं।
तो यहाँ पर मेरे साथ हुआ क्या असल में मुझे खुद भी नहीं पता चल रहा था, क्योंकि जब वो वाला नॉक वाला बंदा पेड़ के पीछे था, उसको एक गोली मारा और गोली मारने के बाद ही मेरा फायरिंग वो रुक गया, पता नहीं क्यों। उसके बाद एक सिंगल टैप ऑटोमेटिक ही सिंगल टैप हो गया। फिर से जब उसके ऊपर फायरिंग लिया, फिर से वही हुआ, फायरिंग बटन रुक गया और आखिर में एक सिंगल टैप अपने आप ही हो गया। तो भाई पता नहीं क्या ही हो रहा है मेरे फ़ोन के साथ या गेम के साथ, कुछ तो गड़बड़ है। तो ये गड़बड़ ना थोड़ी देर बाद फिर से होने वाला है, जब एक आखिरी वाले बंदे को मैं कुछ ट्रोल करने की कोशिश करता हूँ और मैं मरते मरते क्या होता है वो आपको देखने के बाद पता चलेगा, जिसकी वजह से मैं गेम को आगे बढ़ा रहा हूँ। तो चलो। तो इस बार फिर से इस स्टंट की वजह से मैं एकदम मरते मरते बचाऊँ। मेरा हेल्थ देखो, अगर एक गोली भी और लग जाती ना तो आप सभी को पता है इसका अंजाम कितना भयंकर हो सकता था। ये जो सत्रह किल हुए ना, ये सब खाली बेकार में जाते। तो जो भी हो बच गया हो, अभी ठीक से व्हील अप करेंगे, ड्रिंक वगैरह पियेंगे, फ्री का है तो पीना तो पड़ेगा ही। और सिर्फ एक बंदा है तो इसको थोड़ा ट्रोल करने की कोशिश करता हूँ, जो है इस सामने वाले बार्न हाउस पे। तो एक ही बंदा है तो इसको इसके साथ थोड़ा मजाक तो करेंगे ही।
तो एक बार फिर से स्टन की वजह से एकदम मरते मरते बच गया हूँ और ये गेम प्ले निकाल लिया। तो भाई लोग आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं हर रोज़ लाता रहता हूँ, कभी वॉइस ओवर के साथ कभी बिना वॉइस ओवर के, बट लाता तो रहता ही हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी या।
অসমবাসীলৈ মই মৰম যাচিলো অসমৰে সন্তান হৈ ৰচনা ৰচিলো মোৰ ৰক্তৰে ভৰা মোৰ গানৰ কলম। হলো অসমীয়া আমি চৌ জয় আই অসম।